Types of mutation, इससे पहले हमने म्यूटेशन देखा था, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज हम देखेंगे types of mutation. जो म्यूटेशन होते हैं वह कितने टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट होता है genomatic mutation, सेकेंड है chromosomal mutation एंड थर्ड होता है gene mutation. तो genomatic mutation में क्या होता है, जो genomatic mutation होती है उनमें क्रोमोसोम्स के नंबर में चेंजेस होती हैं और जो chromosomal mutation होते हैं उनमें क्रोमोसोम्स के स्ट्रक्चर में चेंजेस होती हैं तथा जो gene mutation होती है उनमें डी एन ए के न्यूक्लियोटाइड्स में चेंजेस होती हैं। यह gene mutation कहलाता है। तो इसमें हम फर्स्ट देखते हैं genomatic mutation. Genomatic mutation क्या होता है? अपने ओरिजिनल क्रोमोसोम्स नंबर से क्रोमोसोम्स की नंबर में परिवर्तन है। किसी भी ऑर्गेनिज्म में जो सेल्स में उनके क्रोमोसोम्स नंबर पाए जाते हैं, यदि उनमें चेंजेस हो जाती है तो यह genomatic mutation कहलाता है। जैसे ह्यूमन बॉडी में छियालीस क्रोमोसोम्स होती हैं और इनमें से यदि किस को वृद्धि हो जाए क्रोमोसोम्स नंबर की या कम हो जाए तो यह genomatic mutation कहलाएगा। Change in number of chromosomes, जो क्रोमोसोम्स के नंबर में चेंजेस होती हैं इन्हें हम genomatic mutation कहते हैं। यह टू टाइप्स की होती हैं। फर्स्ट होता है Polyploidy एंड सेकंड होता है aneuploidy. तो Polyploidy क्या होता है ये हम देखेंगे। इसमें क्रोमोसोम्स के एक या अधिक सेट इन्वॉल्व होते हैं। जो ओरिजिनल क्रोमोसोम्स नंबर होती हैं उनमें यदि कोई भी एक हैप्लॉइड सेट आकर जुड़ जाए तो इन्वॉल्व हो जाए तो इसे हम Polyploidy कहेंगे। एक ऑर्गेनिज्म जिसमें होमोलोगस क्रोमोसोम्स के दो से अधिक सेट्स होते हैं तो उन्हें बाइप्लॉइडी और फिनोमिना, और यह जो फिनोमिना होता है वह Polyploidy कहलाता है। यह प्लांट्स में सामान्य रूप से पाया जाता है। जो Polyploidy होती है उनमें एक हैप्लॉइड सेट, एक हैप्लॉइड सेट मतलब दो क्रोमोसोम्स आकर जुड़ जाते हैं तो यह Polyploidy कहलाती है। एग्जाम्पल के लिए हम देखेंगे इसमें फोर क्रोमोसोम्स प्रेजेंट हैं। यदि इनमें कोई भी कॉल्चिसिन जो म्यूटाजीन होता है यह डाल दिया जाए तो जो इनकी मियोसिस डिवीजन के समय मेटाफेज स्टेज में हम देखते हैं कि जो कॉल्चिसिन होता है वह स्पिंडल फाइबर के फॉर्मेशन नहीं होने देता है, इसे स्टॉप कर देता है, जिसकी वजह से इनमें जो स्पिंडल फाइबर्स होते हैं वह नहीं बनते हैं। और यह क्रोमोसोम्स जो होती है वह यदि इनमें मियोसिस फर्स्ट के दौरान टू सेल्स बनते हैं तो यह क्रोमोसोम्स जो होती हैं वे सेपरेट नहीं होती हैं और यह इसी इस अवस्था में सेल्स में आ जाती हैं। इनमें स्पिंडल फाइबर्स के फॉर्मेशन नहीं होता है, जिसकी वजह से जो क्रोमोसोम्स होते हैं वह सेपरेट नहीं होते हैं।
तो इसके बाद हम देखते हैं जो मियोसिस सेकेंड होती है इनमें यह क्रोमोसोम्स फोर क्रोमोसोम्स एंड इनमें भी फोर क्रोमोसोम्स बनते हैं। इनके हिसाब से जो वो मियोसिस सेकेंड होती है तो उनमें प्रत्येक सेल्स में टू टू क्रोमोसोम्स आना चाहिए, किंतु इनमें जो एक हैप्लॉइड सेट होता है वह आकर जुड़ जाता है, जिसकी वजह से इनमें चार चार क्रोमोसोम्स प्रत्येक सेल्स में हो जाते हैं। एक हैप्लॉइड सेट मतलब तो क्रोमोसोम्स का आकर इन्वॉल्व हो जाती हैं, तो यह जो चेंजेस होता है वह Polyploidy कहलाता है। इनमें जो कॉल्चिसिन होता है वह म्यूटाजीन है, यह म्यूटेशन को इंड्यूस करने का कार्य करता है। कॉल्चिसिन की वजह से जो स्पिंडल फाइबर्स होती हैं उनका फॉर्मेशन नहीं होता है, जिससे यह क्रोमोसोम सेपरेट नहीं होते हैं और इसी स्टेज में यह आगे चले जाते हैं, जिसकी वजह से जो प्रत्येक सेल्स होती है उनमें टू क्रोमोसोम्स आने की जगह इनमें फोर क्रोमोसोम्स हो जाते हैं और इनमें एक एक हैप्लॉइड सेट की वृद्धि हो जाती है। यह घटना Polyploidy कहलाती है। Haploid sets of chromosomes increase, जो हैप्लॉइड सेट्स होता है वो क्रोमोसोम्स में बढ़ता है, तो यह जो घटना है वह Polyploidy कहलाती है। इनमें जो एक हैप्लॉइड सेट्स बढ़ते जाते हैं, एक हैप्लॉइड सेकेंड हैप्लॉइड यानी चार क्रोमोसोम्स और एक हैप्लॉइड सेट माने दो क्रोमोसोम्स की वृद्धि होती है। इसके बाद हम देखेंगे सेकंड क्या है, aneuploidy. Aneuploidy क्या होता है? लॉस और गेन ऑफ वन और फ्यू क्रोमोसोम्स। इनमें जो ओरिजिनल क्रोमोसोम्स नंबर होती है उनमें एक क्रोमोसोम्स की या तो वृद्धि हो जाए या कमी हो जाए, तो यह जो घटना है वह aneuploidy कहलाती है। जो हमने Polyploidy में देखा था एक सेट यानी दो क्रोमोसोम्स इन्वॉल्व हो रहे थे, इनमें कोई भी एक क्रोमोसोम्स या एक से अधिक जो क्रोमोसोम्स हैं वह ऐड हो सकते हैं या उनकी कमी हो सकती है, तो यह aneuploidy कहलाता है। सोमैटिक क्रोमोसोम्स नंबर में एक या अथवा अनेक क्रोमोसोम्स की कमी या वृद्धि aneuploidy कहलाती है। इसमें कभी भी जो जीनोम होती है उनकी कमी या वृद्धि नहीं होती है। इनमें जीनोम की कमी या वृद्धि नहीं होती है। इनमें बस जो ओरिजिनल क्रोमोसोम्स नंबर है उनमें एक क्रोमोसोम्स आकर जुड़ जाएगा या एक क्रोमोसोम्स या उससे अधिक क्रोमोसोम्स की कमी हो जाएगी, तो यह घटना aneuploidy कहलाता है। जो aneuploidy होती है वह फोर टाइप्स के हैं। aneuploidy में फर्स्ट हम देखेंगे nullisomy, सेकंड होता है monosomy, थर्ड है trisomy एंड फोर्थ होता है tetrasomy. तो nullisomy क्या होता है? सोमेटिक क्रोमोसोम्स नंबर में एक पेयर होमोलोगस का कम होना nullisomy कहलाता है। जो nullisomy इसमें क्रोमोसोम्स की संख्या होती है टू एन माइनस वन पाई जाती है। जो सोमेटिक क्रोमोसोम्स नंबर हैं उनमें यदि एक पेयर होमोलोगस यानी कि दो क्रोमोसोम्स इनमें कम हो जाते हैं तो यह nullisomy कहलाती है। यदि छियालीस क्रोमोसोम्स हैं तो उनमें क्रोमोसोम्स घटकर चौवालीस हो जाएंगे। इनमें एक पेयर यानी दो जो क्रोमोसोम्स है वह कम हो जाते हैं, यह न्यूलोसोमी कहलाती है। सेकेंड हम देखते हैं मोनोसोमी। सोमेटिक क्रोमोसोम्स नंबर में ए एक क्रोमोसोम्स का कम होना मोनोसोमी कहलाता है। यदि जो भी क्रोमोसोम्स नंबर है उनमें यदि एक क्रोमोसोम्स कम हो जाती है तो यह मोनोसोमी कहलाता है। यदि छियालीस क्रोमोसोम्स है तो उनमें एक कम होकर यह पैंतालीस हो जाएंगी, तो यह मोनोसोमी कहलाता है। न्यूलोसोमी में दो क्रोमोसोम्स कम हो जाते हैं तथा जो मोनोसोमी होती है उनमें एक क्रोमोसोम्स कम हो जाती है। इसके बाद हम देखेंगे थर्ड है trisomy. सोमेटिक क्रोमोसोम्स नंबर में एक क्रोमोसोम्स की वृद्धि होने पर ट्राइसोमी कहलाती है, जिसे टू एन प्लस वन द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। जैसे टोमेटो टी, जो टोमेटो होता है, पी होता है, इन सब प्लांट में जो डिप की जो डिप्लॉयड स्पीसीज होती है उनमें ट्राइसोमीज पाए जाते हैं। इनमें जो क्रोमोसोम्स होती हैं उनमें एक क्रोमोसोम्स अधिक पाए जाते हैं। इस प्रकार जो ओरिजिनल क्रोमोसोम्स नंबर होती है उनमें एक क्रोमोसोम्स की जो वृद्धि होती है वह ट्राइसोमी कहलाती है। टेट्रासोमी, इनमें सोमेटिक क्रोमोसोम्स नंबर में दो क्रोमोसोम्स की वृद्धि होने पर टेट्रासोमी कहलाती है। इसे टू एन प्लस टू द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। इनमें यदि जो ओरिजिनल क्रोमोसोम्स नंबर है उनमें यदि टू क्रोमोसोम्स की वृद्धि हो जाए तो यह टेट्रासोमी कहलाती है। इनमें aneuploidy में हमने फोर टाइप्स देखा। न्यूलोसोमी, यदि दो क्रोमोसोम्स की कमी हो जाए तो यह न्यूलोसोमी कहलाती है, वन पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स की कमी होना। सेकंड था मोनोसोमी, जिनमें एक क्रोमोसोम्स कम हो जाता है तो यह मोनोसोमी कहलाता है। थर्ड होता है ट्राइसोमी, जिनमें एक क्रोमोसोम्स अधिक एक क्रोमोसोम्स की वृद्धि हो जाती है, ऐड हो जाता है तो यह ट्राइसोमी कहलाता है। और फोर्थ होता है टेट्रासोमी, यदि जो ओरिजिनल क्रोमोसोम्स नंबर है उनमें दो क्रोमोसोम्स आकर इन्वॉल्व हो जाएं, जुड़ जाएं तो यह टेट्रासोमी कहलाता है। इसके बाद हम देखेंगे chromosomal mutation and gene mutation. जो chromosomal mutation है उनमें क्रोमोसोम्स के स्ट्रक्चर में म्यूटेशन हम देखेंगे, और जो gene mutation होती है उनमें जो डी एन ए में न्यूक्लियोटाइड्स होती हैं उनमें चेंजेस होते हैं, तो यह gene mutation कहलाता है।